Welcome friends, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने ही channel on Durgesh Singh online online classes. जैसा कि हमने आपको वादा किया था कि हम आपको Shakespeare पे आधारित एक सीरीज़ लाएँगे, तो उसी सीरीज़ का आज हम तीसरा पार्ट लेकर हाजिर हैं। हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब आप लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो उसी से हमारा हौसला बढ़ता है कि हमें, हमारे अंदर भी कुछ एक तरह से जैसे टॉनिक पी के आदमी काम करता है, उसी तरह से हमारे अंदर भी एनर्जी कुछ नया करने की आती है कि आपके लिए कुछ और मेहनत की जाए। तो जिन्होंने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं वो ना लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए बढ़ाते हैं अपना वीडियो आगे। Who was the ghost in Hamlet? Hamlet में घोस्ट, घोस्ट कौन था? A Claudius, B Hamlet, C king of Denmark, D queen of Denmark. तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल सही होता है, king of Denmark. Next question की तरफ चलते हैं। Cowards die many times before their deaths, the valiant never taste of death but once. This is an extract from. तो ये किस, किसने कही है ये लाइन कि जो कायर होते हैं अपनी मौत से पहले कई बार मरते हैं, लेकिन जो बहादुर होते हैं केवल एक बार ही मौत, मौत का स्वाद चखते हैं। Option A King Lear, B Hamlet, C Julius Caesar, D the Merchant of Venice. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है जूलियस सीजर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Brevity is the soul of wit, in which play this line appears? कि बुद्धिमानी ही, बुद्धि, बहादुरी ही बुद्धिमानी की आत्मा है। ये लाइन कौन से प्ले में आपको देखने को मिलती है? Option A Hamlet, B Othello, C King Lear और डी रोमियो एंड जूलियट। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है हैमलेट। ये लाइन हमको हैमलेट में देखने को मिलती है। Which is the shortest play of Shakespeare? देखिए हमारा Shakespeare का सबसे छोटा प्ले कौन सा है? Option A Antony and Cleopatra, B Macbeth, C Julius Caesar, D the Comedy of Errors. तो ये हमारा जो ऑप्शन डी है ये सबसे छोटा प्ले है Shakespeare का। Next question, in which play these lines occur?
What is in the name that which we call a rose by any other name would smell as sweet. ये लाइन आपको कौन से प्ले में देखने को मिलती है कि अगर क्या होगा कि रोज़ को हम गुलाब को किसी दूसरे नाम से बुलाएँगे, अगर हम दूसरे नाम से बुलाएँगे तो भी वो इतना ही मीठ सुगंधित महकेगा जितना कि रोज़ के नाम से महकता है। तो ये लाइन कौन से प्ले में बड़ी ही सुंदर लाइन है और ये लाइन कहाँ देखने को मिलती है कि जो अच्छे लोग हैं वो तो कहीं पे भी रहें, इसमें कहने का भाव यही आता है कि वो अपनी अच्छाई नहीं छोड़ते हैं, चाहे वो किसी भी परिस्थिति में रहें। तो ये लाइन हमको देखने को मिलती है। ऑप्शन ए देखिए Macbeth, B Othello, the Merchant of Venice, D Romeo and Juliet. तो ये सुंदर लाइन आपको रोमियो एंड जूलियट में ही देखने को मिलेगी। Next question, every mother breeds not alike, this is a line from. यहाँ ऑप्शन है हमारे Titus Andronicus, B As You Like It, C Hamlet, D Caribbeans. तो यहाँ हमारा ऑप्शन ए टिटस एंड्रोनिकस एकदम सही सही है। Next question, present fear are less than horrible imagining, these lines occur. कि जो वर्तमान के डर हैं वो तो आ, कम हैं और उनकी अपेक्षा कम है जिनको कि हम भयानक कल्पनाओं को कर रहे हैं, उन कम कल्पनाओं से कम ही डरावने हैं। तो ये लाइन आपको कहाँ देखने को मिलती है, कौन से प्ले में? Option A Othello, B Much Ado About Nothing, C Macbeth, D Twelfth Night. तो यहाँ आपका राइट ऑप्शन है मैकबेथ। ये लाइन आपको मैकबेथ में देखने को मिलती है। Next question, in which play Iago's character appear. कि ये इयागो का करेक्टर है कौन से नाटक में आपको देखने को मिलता है? Option A King Lear, B As You Like It, C Othello, D Macbeth. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है As You Like It. Next, who wrote Shakespearean comedy and Shakespearean tragedy? A Dowden, B H B Chalton, C Verity, D none of these. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है B H B Chalton. Next question, who is Toby Belch in Twelfth Night? कि ये ट्वेल्थ नाइट सीरीज जो प्ले है इसमें टॉबी बेल्च कौन है? ओलिया ओलिविया के फादर हैं, लवर ऑफ ओलिविया है, या अंकल ऑफ ओलिविया है, या ब्रदर ऑफ ओलिविया है? तो ये ओलिविया के अंकल हैं, uncle of Olivia, option C एकदम राइट है।
Next question, what is the name of Caesar's wife? तो सीजर की वाइफ का क्या नाम है? Option A Portia, B Calphurnia, C Olivia, D Maria. इसमें हमारा राइट ऑप्शन बी है Calphurnia. Next question, Duncan was the king of. तो ये डंकन कहाँ के राजा थे? A Denmark, B Scotland, C Holland, D England. I think आपने आंसर गैस कर लिया होगा। तो अब हम चलते हैं अपने आंसर की तरफ। इसमें आंसर हमारा बी स्कॉटलैंड एकदम राइट है। डंकन स्कॉटलैंड के किंग थे। Next question, what is the name of King Lear's youngest daughter? ये जो किंग लियर की सबसे छोटी बेटी का क्या नाम है? तो यहाँ देखिए ये option A Goneril, B Kega, C Cordelia, D Gertrude. तो गर्ट्रूड हमारा आंसर कभी नहीं हो सकता, गॉनरिड भी नहीं हो सकता। तो इसमें ये किंग लियर की सबसे छोटी बेटी थी कॉर्डेलिया, जो अपने नसीब पर विश्वास करती थी। What is the name of Othello's wife? Othello की पत्नी का क्या नाम था? Option A Emilia, B Bianca Bianca, C Desdemona, D Cordelia. तो ओथेलो की वाइफ का नाम था डेस्डेमोना। ऑप्शन सी एकदम right. Next, it is the stars, the stars above us govern our condition. ये सितारे ही हैं और सितारे हमारी परिस्थितियों को क्या कंट्रोल गवर्न करते हैं। Else are self made and made could not be get. हम इसे नहीं बना सकते। तो ये इतना भेदभाव कहाँ मिलता है, ये इश्यूज कहाँ मिलते हैं? Where do these lines occur? A Midsummer Night's Dream, B Julius Caesar, C King Lear, D Macbeth. तो ये लाइन हमको किंग लियर में देखने को मिलती है, जब किंग लियर कहता है कि जब अपनी बेटियों से पूछता है कि तुम सबसे प्रेम, सबसे अधिक प्रेम किससे करती हो, तो वो जवाब देती है कि पिताजी मैं अपने नसीब पर ही निर्भर करती हूँ, ये सितारे ही हैं जो हमें हमारे नसीब को निर्धारित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which play is a forceful source of boisterous fun and laughter. इनमें से कौन सा प्ले है जो हंसी और खुशी से भरा हुआ है, जोक से भरा हुआ है? A Twelfth Night, B Midsummer Night's Dream, C Love's Labour's Lost, D Much Ado About Nothing. तो इसमें राइट आंसर है हमारा लव्स लेबर्स लॉस्ट।
Next, which is the swan song of Shakespeare? Swan का मतलब होता है अंतिम, तो यहाँ Shakespeare की सबसे अंतिम रचना इनमें से कौन सी है? A Much Ado About Nothing, B the Tempest, C the Merchant of Venice, D the Merry Wives of Windsor. तो यहाँ हमारा राइट ऑप्शन है बी टेम्पेस्ट, इनकी अंतिम, इनका अंतिम नाटक है जो सबसे बाद में लिखा गया है। Next question, next question, age can not wither her nor custom state her infinity infinite variety, these lines is about. ये लाइन किसके बारे में कही गई है? Age can not wither her nor custom state her infinite variety कि, तो ये लाइनें हैं option A Desdemona, B Lady Macbeth, C Cleopatra, D Gertrude. Option B इसमें आपका राइट है, Lady Macbeth. Next question, which character makes the famous quote my salad days when I was green in judgement, cold in blood to say as I said them. ये लाइन किसने कही है कि my salad days when I was green in judgement, cold in to say as I said them. तो ये इसके में ऑप्शन है हमारे, कौन से प्ले में आई है ये, किसने कही है? Cleopatra, B Eno Enoparbus, C Antony और डी लेपिडस। तो यहाँ राइट ऑप्शन है क्लियोपेट्रा। ये बातें क्लियोपेट्रा ने कही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the name of Antony's sword after a famous battle? एक फेमस बैटल जो जूलियस सीजर में लड़ा गया था, उसके बाद जो एंटनी की तलवार थी उसका क्या नाम था? A Philippon, B Romulus, C Acumen, D Alexandrian. तो ये इसकी तलवार का नाम था फिलिप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What character beside Cleopatra dies by the bite of Kuranda? कि क्लियोपेट्रा के अतिरिक्त कौन सा करेक्टर है जो करांडा के काटने से मरता है? A Iran, B Charmian, C Diomedes, D Dolabella. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है बी चर चरमाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who speaks epilogue in As You Like It? As You Like Like It में जो अंतिम डायलॉग है किसके द्वारा बोला गया है? एपिलॉग का मतलब होता है कि जो नाटक की क्लोजिंग स्पीच किसके द्वारा दी गई है। तो यहाँ ऑप्शन है हमारा A Rosalind, B Celia, C Orlando, D Torquis. तो यहाँ हमारा राइट आंसर है रोजेलिंड। इस नाटक में रोजेलिंड की स्पीच के साथ ये बंद होता है। Next question, the character Bastard appears, जो बास्टर्ड का करेक्टर है कौन से नाटक में आता है?
A King John, B Henry Fourth, C Twelfth Night, D Othello. तो ये करेक्टर आप हमें किंग जॉन में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who said these lines? Love looks not with the eyes but with the mind and therefore is winged Cupid painted blind. ये लाइन किसने कही थी कि love looks not with the blind eyes, कि लव को अंधी आँखों से नहीं देखा जाता बल्कि इसको माइंड से देखा जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन है आपका किस क्या है? Option A Helena, B Puck, C Theseus, D Demetrius. तो यहाँ हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए। ये स्पीच हेलेना की है, ये लाइन हेलेना के द्वारा बोली गई है। Next question, the character of Duke John appears in, कि जो ड्यूक जॉन का करेक्टर है कौन से नाटक में देखने को मिलता है? A King Lear, B Twelfth Night, C King Henry, D Hamlet. तो इसमें हमारा right option B. Next question, Priam is the king of, Priam राजा है कहाँ का है? Option A Britain, B Holland, C Troy, D Scotland. तो ये प्रियाम ट्रॉय का राजा है। Next question, Escalus is the prince of, कि एस्कालस कहाँ का राजा राजकुमार है? A Britain, B Denmark, C Verona, D Navarre. तो ये वेरोना का राजकुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Blow blow thou winter wind, चलो चलो ए ठंडी हवाओं चलो। Thou art not so unkind, आप उतनी दयाहीन नहीं हो, कटु नहीं हो। As man in ingratitude, जितना कि मनुष्य एहसान फरामोश होता है। Where do these lines appear, ये लाइन कहाँ पे मिलती हैं, कौन से प्ले की हैं ये लाइन, कौन से प्ले में दी गई हैं? Option A Henry six, B As You Like It, C Hamlet, D Macbeth. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है B As You Like It. Next question, how many lines does the Tempest contain? जो टेम्पेस्ट प्ले है Shakespeare का उसमें कितनी लाइनें हैं? ए दो हज़ार, बी दो हज़ार अड़सठ, सी एक हज़ार, डी एक सौ। तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है बी दो हज़ार अड़सठ। ये इनका सबसे छोटा प्ले है।
It is a tale told by an idiot full of sound and fury signifying nothing where do these lines appear. कि ये लाइन कहाँ पे आई है कि it is a tell, ये वो कहानी है जो किसी मूर्ख के द्वारा कही गई कही गई जो डर और आवाज़ों से भरी हुई है। ये लाइन, लाइन कौन से नाटक में आपको देखने को मिलती हैं? A Macbeth, B Hamlet, C Othello, D King Lear. इसमें राइट ऑप्शन है option A Macbeth. In the play Hamlet where does the ghost appear during the play? कि नाटक में घोस्ट कहाँ पर प्रकट होता है? Option A the castle ramparts and the great hall of Elsinore, B Fortinbras tent and Hamlet's bed bed chamber, C castle ramparts and Gertrude's bed chamber, D Gertrude's bed chamber and the great hall of Elsinore. तो इसमें हमारा ऑप्शन सी एकदम करेक्ट है, the castle ramparts and Gertrude's bed chamber. Next question, where is the university at which Horatio and Hamlet studied? कि वो यूनिवर्सिटी कहाँ थी जहाँ पर होरेशियो और हेमलेट दोनों पढ़े थे? Option A Paris, B Oxford, C Constantinople, D Wittenberg. इसमें राइट ऑप्शन है डी विटनबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In whose history of Denmark did Shakespeare found the background material for his play? कि डेनमार्क में किसकी के इतिहास में Shakespeare को अपने नाटकों का बैकग्राउंड मिलता है, बैकग्राउंड मटेरियल मिलता है? A Odious and Thieves, B Saxo Grammaticus, C Phrase Gunther Hasian, D Dionysius in. तो यहाँ हमारा राइट ऑप्शन बी है Saxo Grammaticus. Next question, whose story Hamlet ask the players its tell upon their arrival to Elsinore? Option A Priam and Hecuba, B Antony and Cleopatra's, C Gertrude and Claudius, D Ophelia's. तो यहाँ हमारा राइट ऑप्शन है Priam and Hecuba's. Next question, which character speaks the first line of the play Hamlet? जो हेमलेट प्ले है उसमें पहली लाइन कौन सा करेक्टर बोलता है? A Bernardo, B Francisco, C Hamlet, D Horatio. तो यहाँ जो प्ले है बर्नार्डो की स्पीच से शुरू होता है। Next question, which character speaks from beneath the stage at which character speaks from beneath the stage at the end of the act first in Hamlet? तो आ, कौन सा करेक्टर है जो स्टेज के नीचे से बोलता है एक्ट फर्स्ट में हेमलेट नाटक में? The ghost, B Hamlet, C Claudius, D Polonius. तो यहाँ राइट ऑप्शन है the ghost है। ये घोस्ट है जो स्टेज के नीचे से बोलता है।
Next question, who are Orlando's brother in the play As You Like It? As You Like It नाटक में ऑरलैंडो के भाई कौन कौन हैं? A Oliver and Adam, B Adam and Jacques, C Oliver and Corin, D Oliver and Jacques. तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है D Oliver and Jacques. Next question, who is the wrestler whom Orlando defeated? कि वो पहलवान कौन था जिसको ऑरलैंडो ने डिफीट किया था, तो ऑरलैंडो ने हराया। A Adam, B Charles, C Dennis, D Silvius. तो इसमें राइट ऑप्शन है हमारा B Charles. Next question, who accompanied Rosalind and Celia to the forest of Arden? कि जब रोजेलिंड और सीलिया आर्डन के जंगलों में गई थी तो उनके साथ कौन गया था, किसने उनके साथ को पकड़ा था? तो इसमें है A Adam, B Orlando, C Oliver, D Touchstone. तो इसमें राइट ऑप्शन है हमारा D Touchstone. Next question, what is the Rosalind's name after her disguise? कि अपना भेष बदलने के बाद रोजेलिंड ने अपना क्या नाम रखा? A William, B Ganymede, C Silvius, D Amen Amiens. तो यहाँ हमारा राइट ऑप्शन है रोजेलिंड ने अपना नाम गैनीमेड रखा था जब उसने अपना भेष बदला था। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।